का SHIVKRUPA CLASSES पर मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो हमारा एसएससी जीडी 2022 का टेस्ट सीरीज नंबर 14 है, जिसमें हम लोग करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों, ये सारे टेस्ट सीरीज आपके एसएससी जीडी 2022 के संभावित प्रश्नों पे बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें, ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022 की टीयर 1 परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों, टेस्ट सीरीज नंबर 14 को सॉल्व करना हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, 14 जून 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा। एक बार फिर से रिवीजन करेंगे क्वेश्चन का। 14 जून 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? ए नंबर विकल्प है मिशन अमानत, बी नंबर है बढ़े भारत, सी नंबर है अग्निपथ योजना और डी नंबर है आत्मनिर्भर योजना। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों 24 जून 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सशस्त्र बलों में भर्ती के लिए युवाओं को दोस्तों जो मंजूरी दी है उस योजना का नाम है अग्निपथ योजना। कौन सी योजना? अग्निपथ योजना। यहाँ से क्वेश्चन और बनेगा दोस्तों, इस योजना के तहत चयनित हुए दोस्तों अभ्यर्थियों को यानी युवाओं को किस नाम से जाना जाएगा? तो अग्निवीर के नाम से जाना जाएगा। ध्यान दीजिएगा, दो क्वेश्चन बनते हैं। योजना का नाम दोस्तों अग्निपथ है और इस योजना के तहत जो चयनित होंगे उनको अग्निवीर के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2 को। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारा, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? एक बार फिर से रिवीजन करेंगे। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? ए नंबर है स्वीडन, बी है आइसलैंड, सी है नॉर्वे और डी नंबर है डेनमार्क। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में नॉर्वे ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। किसने? नॉर्वे ने। थोड़ा और इस बारे में रिवीजन करेंगे ताकि इससे संबंधित जो भी प्रश्न पूछे जाएं तो हमारे वो प्रश्न मिस ना हो। चलिए देखते हैं दोस्तों, महत्वपूर्ण फैक्ट है हमारा, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 जारी किया गया है, जो 180 देशों और क्षेत्रों में पत्रकारिता की स्थिति का आकलन करता है। यानी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में टोटल कितने देश हैं? 180। प्रथम स्थान नॉर्वे का। अभी इतना क्लियर हो गया है।
आगे देखेंगे इस सूचकांक में भारत की रैंकिंग। अब भारत की बात हो रही है दोस्तों, तो भारत दोस्तों 142वें स्थान से गिरकर 150वें स्थान पर आ गया है। यानी 2021 में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 142वें स्थान पर था, लेकिन विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का दो, 2022 जारी किया गया, उसमें दोस्तों भारत 8 अंक फिसल गया है। यानी अब भारत की स्थिति 150वें स्थान पर आ गई है। कितना? 150वें स्थान पर। तीन क्वेश्चन हमारा क्लियर होगा। प्रथम नॉर्वे, टोटल देश 180 और भारत का स्थान 150। आगे देखेंगे इस सूचकांक में नॉर्वे प्रथम, डेनमार्क दूसरा, स्वीडन तीसरा, एस्टोनिया चौथा और फिनलैंड का पांचवां स्थान रहा। आगे दोस्तों विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में उत्तर कोरिया 180 देशों की सूची में सबसे निचले स्थान पर रहा। यानी नॉर्वे प्रथम, उत्तर कोरिया सबसे लास्ट 180 देशों की सूची में 180वें स्थान पर और भारत दोस्तों 150वें स्थान पर, टोटल देश 180। नेक्स्ट देखेंगे, उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा, 26वां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का आयोजन किया गया, कहाँ किया गया ये हमें बताना है। 26वां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, ए नंबर है पेरिस फ्रांस में, बी है न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में, सी है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और डी है ग्लासगो यूके में। तो हमें बताना है दोस्तों 26वां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों ग्लासगो यूके में। कहाँ पे? ग्लासगो यूके में। नेक्स्ट देखेंगे 4 number question, Times World University ranking 2022 के अनुसार। क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा दोस्तों, थोड़ा कॉम्पिटिटिव, थोड़ा दोस्तों टफ क्वेश्चन होते हैं करंट के, नए नए शब्द जोड़े जाते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय है, यानी सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय कौन सा चुना गया है। ए नंबर है इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद यानी प्रयागराज, बी है नालंदा विश्वविद्यालय पटना, सी है जवाहर नेहरू यूनिवर्सिटी यानी जेएनयू नई दिल्ली और डी है भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। तो हमें बताना है दोस्तों टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय कौन सा है। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में देखेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट, क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन पूछे जाए तो हमारे गलत ना हो। चलिए देखते हैं, दोस्तों टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में शामिल भारतीय संस्थानों की संख्या कितनी थी? इकहत्तर थी, यानी भारत के टोटल इकहत्तर संस्थान शामिल थे, जिसमें भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। कौन? भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु। अब विश्व पर देखते हैं दोस्तों, टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में विश्व का सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय यूके को घोषित किया गया है। यानी प्रथम विश्व में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय यूके और भारत में भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश में जनवरी 2022 में प्रथम योग महोत्सव का आयोजन किया गया? किस देश में जनवरी 2022 में प्रथम योग महोत्सव का आयोजन किया गया? सभी क्वेश्चन दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट हैं। ए नंबर है दक्षिण अफ्रीका, बी है इटली, सी है सऊदी अरब और डी है रूस। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों सऊदी अरब, यानी विकल्प नंबर सी। दोस्तों जनवरी 2022 में योग महोत्सव का आयोजन सऊदी अरब में किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स को, यूनेस्को। दोस्तों क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा भारत की किस विरासत को दिसंबर 2021 में मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया? आप लोग जानते हैं दोस्तों यूनेस्को की बहुत सारी चीज़ें धरोहर हैं, जो सांस्कृतिक विरासत हैं दोस्तों, बहुत सारे प्लेसेस हैं, राष्ट्रीय अभ्यारण्य हैं, उद्यान हैं। तो क्वेश्चन बिल्कुल दोस्तों इंपॉर्टेंट है यहाँ से। सबसे पहले दोस्तों यूनेस्को के बारे में जानेंगे। यूनेस्को का पूरा नाम क्या है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है दोस्तों। तो यूनेस्को का पूरा नाम है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, यानी संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, जिसका मुख्यालय फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। अब हम लोग उत्तर देंगे तो हमारा उत्तर आएगा दोस्तों दुर्गा पूजा को, यानी विकल्प नंबर बी। दोस्तों यूनेस्को द्वारा दुर्गा पूजा को भारत की जो सांस्कृतिक विरासत है इसे दोस्तों शामिल किया गया है। नेक्स्ट देखेंगे seven number question. Seven number question है दोस्तों हमारा, सुशासन दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आपके सिलेबस में बराबर मेंशन किया गया है कि महत्वपूर्ण डे से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ए नंबर विकल्प है 24 दिसंबर को, बी है 25 दिसंबर को, सी है 26 दिसंबर को, डी नंबर विकल्प है 27 दिसंबर को। तो यह हमारा सही आंसर होगा दोस्तों 25 दिसंबर को, 25 दिसंबर को, यानी विकल्प नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। सुशासन दिवस प्रतिवर्ष 25 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे एट नंबर क्वेश्चन।
संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा यानी यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी, न्यूयॉर्क में है इसका मुख्यालय। बताना है दोस्तों वर्ष दो हज़ार, 2024 को किस रूप में घोषित किया गया है। ए नंबर है पक्षियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, बी है घोड़ों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, सी है ऊंटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष और डी नंबर विकल्प है जंगली हिरणों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 2024 को ऊंटों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया गया है, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे 9 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, वह प्रथम ब्रिक्स देश, ब्रिक्स आप लोग जानते हैं दोस्तों, जिसने high ambition coalition for nature and people यानी एच ए सी की सदस्यता ग्रहण किया है। सबसे पहले ब्रिक्स के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे ताकि दोस्तों रिवीजन हो जाए। तो दोस्तों ब्रिक्स में 5 वर्ड हैं, आप लोग देख रहे हैं बी आर आई सी एस। इसका मतलब है दोस्तों यहाँ ब्रिक्स में टोटल 5 देश सम्मिलित हैं। कौन कौन से दोस्तों? बी से आपका ब्राजील, आर से रूस, आई से इंडिया यानी भारत, सी से दोस्तों चाइना और एस से साउथ अफ्रीका बनेगा। तो दोस्तों यानी ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका मिलकर ब्रिक्स देश का निर्माण करते हैं। अब हमें बताना दोस्तों इनमें से कौन सा देश high ambition coalition for nature and people यानी एच ए सी की सदस्यता ग्रहण किया है। ए नंबर है ब्राजील, बी रूस, सी भारत और डी है, डी है दक्षिण अफ्रीका। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों भारत यानी इंडिया, हमारा देश भारत दोस्तों वह प्रथम ब्रिक्स देश है जिसने high ambition coalition for nature and people यानी एच ए सी की सदस्यता भी ग्रहण किया है। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में और बात करेंगे ताकि क्वेश्चंस पूरी तरह से क्लियर हो सके। तो दोस्तों एच ए सी है क्या, ये हम लोग समझेंगे। दोस्तों एच ए सी यह एक अंतर सरकारी समूह है जो प्रकृति जो प्रकृति और लोगों के लिए एक वैश्विक समझौते का समर्थन करता है, जो कि प्रजातियों के तीव्र, ये क्षरण लिखा हुआ दोस्तों थोड़ा मिसप्रिंट है, जो प्रजातियों के तीव्र क्षरण को रोक सकता है और महत्वपूर्ण पारिस्थितिक तंत्र की रक्षा करने में सहायक होता है। इसका सह अध्यक्ष ब्रिटेन है। इसे वर्ष 2019 में कोस्टारिका, फ्रांस और ब्रिटेन द्वारा लॉन्च किया गया। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों 10 नंबर क्वेश्चन हमारे सामने है। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किसे हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर चुना गया? आप लोग जानते हैं दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, अध्यक्ष पद का दोस्तों निर्वाचन हुआ है। हमें बताना दोस्तों चुना किसे गया है गया है। ए नंबर है P Chidambaram, B Anand Sharma, C Shashi Tharoor और डी नंबर है मल्लिकार्जुन खड़गे। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों जिन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर चुना गया है वो है मल्लिकार्जुन खड़गे, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। और दोस्तों अगर एसएससी जीडी से संबंधित आप लोगों को तो कोई तैयारी के दौरान कोई डाउट्स आ रहे हैं या दोस्तों कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं। अलेवन नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
क्वेश्चन है दोस्तों, पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया, कहाँ किया गया ये हमें बताना, लोकेशन बताना दोस्तों कि किस राज्य में पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया। ए नंबर है मणिपुर, बी आंध्र प्रदेश, सी ओडिशा और डी है तमिलनाडु। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों ओडिशा, यानी ओडिशा वो राज्य है जहाँ पे पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया है। टोल नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। भारत विदेशी मुद्रा भंडार धारक सूची में किस स्थान पर है? आप लोग जानते हैं दोस्तों, बराबर चर्चा में बना हुआ क्वेश्चन है, very very important question. A है तीसरा, बी दूसरा, सी चौथा और डी है पहला। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इस समय भारत विदेशी मुद्रा भंडार धारक सूची में किस स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों थर्टी नंबर क्वेश्चन। इससे पहले दोस्तों थोड़ा सा इसके बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट दिया गया है, वो देखेंगे दोस्तों। विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत और भारत विश्व में तीसरे स्थान पर आ गया है। तीसरे स्थान पर वह पहले और दूसरे स्थान पर जो क्रमशः देश हैं वो है चीन और जापान, यानी पहले पे चीन, दूसरे पे जापान और तीसरे पे हमारा भारत। नेक्स्ट देखेंगे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, क्वेश्चन है दोस्तों प्रश्न नंबर थर्टीन, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भागीरथी पर्यटक आवास गृह का लोकार्पण किया है, कहाँ पर किया है ये हमें बताना है। ए नंबर है हरिद्वार पाँच मई 2022, बी है वाराणसी पाँच मई 2022, सी है गोरखपुर पाँच मई 2022, डी है लखनऊ पाँच मई 2022। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भागीरथी पर्यटक आवास गृह का जो लोकार्पण किया है वो हरिद्वार में किया है, यानी पाँच मई 2022 को। आप लोग गोरखपुर को मत मारिएगा। नेक्स्ट देखेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम बतानी है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम, ए नंबर है मानवता के लिए व्यवहार, बी है मानवता के लिए योग, सी नंबर है योग जीवन के लिए लाभकारी है और डी नंबर है योग हमारा लक्ष्य है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 जो मनाया गया दोस्तों उसकी थीम थी मानवता के लिए योग, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 और इस सीरीज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, स्विच दिल्ली अभियान का संबंध है। स्विच दिल्ली अभियान का हम लोगों को संबंध बताना है। ए नंबर है ऑनलाइन शिक्षा से, बी रोजगार से, सी स्वास्थ्य से और डी है इलेक्ट्रिक वाहन से। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों स्विच दिल्ली अभियान का जो संबंध है, स्विच सबसे थोड़ा सा जोड़ेंगे दोस्तों, कॉमन सेंस लगाएंगे तो भी आप लोगों को आंसर मिलेगा। इसका आंसर आएगा इलेक्ट्रिक वाहन से, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने 15 महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को सॉल्व किए। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किया होगा और देखे होंगे कि आपकी प्रिपरेशन अब तक कहाँ तक है।
और आपसे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों अगर टेस्ट सीरीज़ के जरिए आप लोगों को क्वेश्चन आप लोगों के क्वेश्चंस कम सही हो रहे हैं तो टेस्ट सीरीज़ का पुनः रिवीजन जरूर करें, क्योंकि दोस्तों ये संभावित प्रश्नों यानी टॉप एमसीक्यू से बनाए जा रहे हैं। तो इसी तरह के वीडियोस के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब करें, वो ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.